एक चुटकुला सुनो जोक एक बार एक गाउं में तीन औरते होती है तीनों फ्रेंज तो उसमें से जो एक औरत होती है उसने नया लिपस्टिक खरीदा होता है तो दूसरी जो औरत होती है उसने नया नेल पॉलिश खरीदा होता है और जो तीसरी ओरत होती है उसने नया eyebrow pencil खरीदा होता है तो एक बार वो तीनों घर से बाहर जाती है सबजी market तो वहाँ पर एक आलू वाला है तो जिसने नया lipstick खरीदा था उसने आलू वाले को बोला आलू कितने रुपे किलो आलू कितने रुपे किलो तो आलू वाला उसका इसे देखता है फिर बोलता है आलू 10 रुपे किलो तो जो दूसरी ओरत होती है जिसने नया नील polish लिया होता है वो बोलती है आलू कितने रुपे किलो तो आलू वाला बोलता है आलू 10 रुपे किलो फिर जो तीसरी होती है वो बोलती है अलो कितने रुपे किलो तो ना आलो वालो को गुस्सा आ जाता है वो एक तम गुस्से में खड़ा हो जाता है और उसने धोती पहनी होती है तो वो अपने दोटी को उठा देता है मतलब पूरा उठा देता है और सब कुछ दिखा देता है और बोलता है अलू 10 रुपे किलो अलू 10 रुपे किलो तो तीनों अड़ते वाज से भाग जाती है रात को जब सब्जी वाला अपना सारा सब्जी बेच के घर आता है अपने तो जैसे वो घर में घुशता है ना उसके बेट पे उसने देखा कि उसका अंडर्वेर रखा हुआ है उसने नया अंडर्वेर खरीदा था और उसको लगा वड़ेवा आप लोग समझ के ना